हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय आज आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ वीडियो जिस सब का आपको लोगों को कई दिनों से वेट था कि जो आपके इंटरनल असेसमेंट होने वाले हैं उनकी डेट शीट अभी तक नहीं आई है। तो आज मैं लेकर आया हूँ आपको साथ वीडियो जिसमें हम बात करने वाले हैं जितने भी बीकॉम ऑनर्स के स्टूडेंट हैं सेमेस्टर वन के, जिन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी सोल में एडमिशन लिया है, उनके इंटरनल असेसमेंट की डेट शीट रिलीज़ कर दी है दिल्ली यूनिवर्सिटी सोल ने। आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, उस कंप्लीट डेट शीट को एक्सप्लेन करने वाला हूँ और साथ में जो इंस्ट्रक्शन DU Sol ने प्रोवाइड करी है डेट शीट और आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड उन सभी इंस्ट्रक्शंस को आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो वीडियो के एंड तक बने रहें, कहीं पर भी स्किप ना करें। अगर आपने स्किप करा तो आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है समझने में। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो बिना देर किए। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें जिससे और बच्चों को भी इसका बेनिफिट मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये हैगा DU Sol का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो डेट शीट से रिलेटेड आया है DU Sol का। चलिए हम डेट शीट को देखते हैं एक एक करके, सभी सब्जेक्ट के बारे में मैं आपको बताऊंगा कैसे कैसे आपकी एग्जामिनेशन किस किस टाइम पर होने वाली है। तो सबसे पहले आपका ट्वेंटी फरवरी को एग्जामिनेशन हैगा, first examination D S C one, subject हैगा आपका मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड एप्लीकेशन। इसके एग्जाम की टाइमिंग हैगी आपकी टेन ए एम की, मॉर्निंग में टेन ए एम में आपका इसका एग्जाम होने वाला है। सेकंड एग्जाम हैगा आपका ट्वेंटी वन फरवरी को, डी एस सी टू का सब्जेक्ट हैगा आपका बिजनेस लॉ, एग्जामिनेशन की टाइमिंग हैगी same ten A M. Third exam हैगा आपका ट्वेंटी टू फरवरी को, जिसकी टाइम कौन से सब्जेक्ट का, डी एस सी थ्री का एग्जाम हैगा, सब्जेक्ट हैगा फाइनेंशियल अकाउंटिंग, टाइमिंग सेम हैगी आपकी टेन ए एम की। फिर ट्वेंटी टू फरवरी के बाद ट्वेंटी थर्ड फरवरी को आपका फोर्थ एग्जामिनेशन हैगा A E C, A E C C category के अंदर environmental science theory into practice का एग्जाम हैगा आपका टेन ए एम को, टाइमिंग हैगी आपकी इसकी। नेक्स्ट एग्जाम हैगा आपका ट्वेंटी फोर फरवरी को। ट्वेंटी फोर फरवरी को आपके जितने भी जनरल इलेक्टिव के सब्जेक्ट हैं उन सभी का एग्जामिनेशन हैगा। देखिए, principle of micro economic, genius fiction, ideas in Indian political thought और theory of equation and symmetries, ये जो चार सब्जेक्ट हैंगे जनरल इलेक्टिव में आपकी, इनके एग्जाम की टाइमिंग तो टेन ए एम की है, लेकिन जो एक सब्जेक्ट आपका रह जाता है Delhi through the ages the making of its early modern history, इसके एग्जाम की जो टाइमिंग हैगी आपकी वो ट्वेल्व नून की है, मतलब दोपहरी में बारह बजे होगा दिल्ली थ्रू दी एजेस वाले सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन। बाकी जनरल इलेक्टिव के चारों सब्जेक्ट के एग्जाम की टाइमिंग टेन ए एम के, डेट हैगी आपकी ट्वेंटी फोर फरवरी की। नेक्स्ट एग्जाम हैगा आपके ट्वेंटी फोर के बाद ट्वेंटी फाइव फरवरी को, जितने भी एस ई सी कैटेगरी के सब्जेक्ट हैंगे आप लोगों के पास, ठीक है, उसका एग्जाम हैगा आपका ट्वेंटी फाइव फरवरी को। एस एस सी में आपके कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, English communication in everyday life, इस एग्जाम की टाइमिंग हैगी आपकी टेन ए एम की। सेकंड सब्जेक्ट हैगा कॉमर्स फाइनेंस फॉर एवरी, एक मिनट, सेकंड सब्जेक्ट है आपका कॉमर्स फाइनेंस फॉर एवरीवन, जिसके एग्जाम की टाइमिंग है आपकी ट्वेल्व नून की, मतलब दोपहरी में बारह बजे एग्जाम होने वाला है। फिर जो आपका थर्ड सब्जेक्ट है एसईसी के अंडर हिंदी रंगमंच, उसकी एग्जाम की टाइमिंग है आपकी टू पीएम की, ठीक है। इन तीनों की टाइमिंग अलग अलग है बट डेट सेम है। ट्वेंटी फाइव फरवरी को इन तीन टाइम पर आपके इन इन सब्जेक्ट के एग्जामिनेशन होने वाले हैं, जो भी आपने इसमें से चूज कर रखा होगा। नेक्स्ट एग्जाम है आपका ट्वेंटी सिक्स फरवरी को वीएससी कैटेगरी में जो भी आपके सब्जेक्ट हैंगे भारतीय भक्ति परंपरा एंड मानव मूल्य, इसकी टाइमिंग है आपकी टेन ए एम की। सेकंड एग्जाम है आपका जो दूसरा सब्जेक्ट है constitutional value and fundamental duty, उसके एग्जाम की टाइमिंग है ट्वेल्व नून की। थर्ड एग्जाम है आपका reading Indian fiction in English, जो थर्ड सब्जेक्ट है उसकी एग्जाम की टाइमिंग है टू पी एम की। और योगा फिलोसॉफी एंड प्रैक्टिस, इसकी भी एग्जाम की टाइमिंग है आपकी टू पी एम की। ये तीन अलग अलग टाइम पर एग्जाम हैंगे, इनमें से आपका जो भी सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग देखिएगा। डेट आपकी ट्वेंटी सिक्स फरवरी ही रहने वाली है। तो देखिएगा ये तो हो गया शेड्यूल, मैंने आपको डेट बता दी, टाइमिंग बता दी, सब्जेक्ट बता दिया, एग्जाम का कब कब आपके एग्जाम होने हैं। अब कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हैं ऑनलाइन बेस्ड एमसीक्यू एग्जाम के लिए जो DU Sol ने, वो इंस्ट्रक्शन देखते हैं। Number one, candidate has to click on this site student login for online MCQ based exam. Online exam के लिए स्टूडेंट को इस पोर्टल पर जाना पड़ेगा, assignment dot sol dot D U dot A C dot in वाले पोर्टल पर लॉगिन करना होगा। सेकंड हैगा fill required SOL roll number and barcode for student login. Login करने के लिए आपको सोल का रोल नंबर और बारकोड की जरूरत पड़ेगी। थर्ड हैगा as per examination schedule click required paper unique paper code attempted for online multiple MCQs and IACA। तो आपको लॉगिन करने के लिए जो ये आपको यूनिक पेपर कोड दिए गए हैं, इस यूनिक पेपर कोड की आपको जरूरत पड़ने वाली है जब आप इस पर एग्जाम देने जाएंगे, ठीक है। फोर्थ है the duration of online exam including continuous assessment on the top of right of और स्क्रीन। जब भी जो आपकी टाइमिंग होगी इनकी, वो जब भी आप एमसीक्यू एग्जाम देंगे उसके राइट साइड में आपको स्क्रीन पर टाइमिंग दिखती रहेगी कि कितने टाइम का आपका एग्जाम हैगा। फिफ्थ हैगा the MCQ will be displayed on your screen, click on correct option and submit the answer. जो एमसीक्यूज हैं वो आपके डिस्प्ले पर देखेंगे, स्क्रीन पर देखेंगे, आपको उनमें से करेक्ट आंसर को क्लिक करना है और आंसर को सबमिट करना है। नेक्स्ट हैगा six point, candidate are advise to log in before half an hour of commencement of exam. जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें एडवाइस दी गई है कि आप हाफ एन आवर पहले ही लॉगिन कर लें जब भी आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। किस लिए ऐसा बोला गया है कि कोई अगर टेक्निकल ग्लिच हो जाए बाद में तो उससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट हैगा seven point, to understand various process of online exam click this for step by step process. देखिए अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है लॉगिन करने में या कोई भी प्रोसेस आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आपको ये एक जो आपका पोर्टल है उसी पर पीडीएफ प्रोवाइड करवाई गई है स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर की, आप वहां से चेक कर सकते हैं। मैं इससे रिलेटेड आपके लिए वीडियो ले आऊँगा। एट्थ हैगा before start of online MCQ based exam advice to check their detail and subject code displayed on the screen. आपको क्या नाम है ऑनलाइन एग्जाम स्टार्ट करने से पहले जो आपको स्क्रीन पर अपनी डिटेल और सब्जेक्ट वगैरह से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दिख रही हो आपको उन्हें चेक कर लेना है। नाइन्थ हैगा for any technical assistance regarding online MCQ based exam please call on these number.
अगर आपको एग्जाम देते टाइम कोई भी प्रॉब्लम आए, कोई भी प्रोसेस में समझ ना आए तो आप इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं, ये जो आपको नंबर दिए गए हैं, ठीक है। तो देखिए गाइज, ये तो हो गया कंप्लीट शेड्यूल, डेट, टाइमिंग, सारी चीज़ें मैंने आपको आज की वीडियो में बता दी हैं। और उसके साथ में जो DU Sol ने इंस्ट्रक्शन दिए हैं ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए, वो इंस्ट्रक्शंस भी आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। आज के लिए इतना ही, और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी आगे के कंटेंट के साथ। तब तक के लिए आप आज की वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे और बच्चों को भी इसका बेनिफिट मिल सके और आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट मिल सके। Thank you.